तो क्वेश्चन क्या है? A train is running at a speed of 60 kilometre per hour. एक train है वो क्या करती है? 60 किलोमीटर पर आवर से क्या करती है? स्पीड से रन करती है। And cross a pole in 12 second. एक खंबे को क्या है? 12 सेकंड में पार कर लेती है। What is the length of train? देखिए I think आपको पता होगा कि फॉर्मूला क्या होता है, स्पीड इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, ठीक है ना। डिस्टेंस मान लेते हैं क्या है, train की लंबाई क्या है, डिस्टेंस है। तो एल स्पीड कितनी दी हुई है, स्पीड दी हुई है कितनी, 60 किलोमीटर। 60 किलोमीटर दी, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो क्या करेंगे, फाइव अपॉन क्या करेंगे, 18 से इंटू कर देंगे। और टाइम कितना दिया हुआ है पोल को पार करने में लगता है उसको कितना सेकंड, 12 सेकंड लगते हैं। इसको काट दीजिए तो कितना होगा, सिक्स थ्री जा एटीन और सिक्स टू जा ट्वेल्व, थ्री वन जा थ्री और थ्री टू जा सिक्स, तो कितना हो गया, फाइव टू जा टेन और टू, तो कितना हो गया 200 मीटर, ठीक है। 200 मीटर क्या आ गया, train की लंबाई आ गई। I think question समझ में आया होगा। तो एल इक्वल टू कितना आ गया, 200 मीटर। तो ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन क्या है, तो ऑप्शन क्या है सेकंड, इसका आंसर होगा 200 मीटर। ओके दोस्तों।